इसके दुनिया में आप सभी लोगों का स्वागत हैं आज मैं आपके सामने जूनियर डिवीजन का साइंस के वीडियो सोलुशन लेकर किया हूँ हमने जो पेपर कंडेट करवाय था वो 31 अक्टूबर सर्दार बननम मैं पटेल जी की जैनती के उपलक्ष में कराया था और इसमें बच्चों का बहुत अच्छा रेस्पॉंस रहा लगब एक हजार बच्चों ने इस पेपर को पाटिसिपेट किया और इस पेपर का मेल उद्देश चिकेवर यही था कि बच्चों को जे इमेल और नीट और ओलांपियाट जैसे एक्जाम के लिए प्रेलित किया मुझे आशरा है कि बहुत से बच्चों को इन एक्जामों के बारे में इस पेपर के मातलiğन से जानकारी मिली होगी चले स्टार करते हैं टायम वेस्ट ना करते हुए अपने स्टार करते हैं है junior division के question number one से देखो junior division का जो paper था इसमें कुछ हमारे knowledge based question भी थे यानि कि कुछ theory based question जो हमें यार होते हैं याद करना पड़ता है तो देखिए सबसे पहला परशन किया हुआ है यानि बल्कि SI unit क्या होती है फोर्स की SI unit क्या होती है तो पहला option जो इसका हमारे पास answer आएगा पहले कोशित का वाइगर Newton force की SI unit जो बच्चों होती है बल्कि SI unit जो होती है वो क्या होती है Newton इसलिए इसका answer we will be the correct option second question माने पास किया दिया वा बच्चों woman's sandal hurts more than the man's sports shoes because ऐसा क्यों होता है कि जो औरतों की sandals होती है यानि sleepers होती है उनमें छोट लगनी की chances ज्यादा होते है अब जल्दा माइंड में दिबाग लगाओ, chances क्यों ज्यादा होते है क्योंकि जो women's की sandals होती है वो heel वाली होती है, heel वाली होती है जो heel वाली sandals होती है उनकी नीचे की portion होता है वो area कम होता है और हम लोग की सूज बगेरा होते हैं उनमें area का portion जमील में एकना सारा रख रहता है तो दिबुदा के action में कि अगर इसके heel का surface area जमील से contact अगर हम ground से contact की बात करते हैं तो उनका जो sandals होती है, sandals की heel होती है इतना portion जमील से contact में रहता है और इतना portion जमील से contact में रहता है और हमारा suze होता है सूज क्या होता है, women's की सूज जो band होते हैं उनके सूज का contact जो होता है बहुत ज्यादा रहता है तो अगर area of contact कम है तो बताओ इसमें गिरने की chances ज्यादा है की नहीं है ज्यादा है ना बोलो कसम से बताओ इसमें अगर area of contact यानी शेत्रिफल जो है मतलब की जो surface इस ground से touch वाला शेत्रिफल है वह बहुत कम है और इसमें बहुत जादा होता है इसमें बहुत कम है तो गिरने के चांसे इसमें जादा है अगर गिरने के चांसे इसमें जादा है तो चोट लगने के पी चांसे इसमें जादा होंगी तो सवाल वाला दिको क्या कुछ रहा है, पहला option दिया है, woman's is stronger, जो औरते होती है, बहुत जीना मजबूत होती है इसलिए उनके चोट कम लगती है, ऐसा क्या, नहीं woman's is नहीं होती है, इसलिए उनके चोट चाहती है यह उसका जो होता है जमीन से बहुत कम होता है और अगर कंटेट कम होगा बच्छों तो कंटेट कम होने की वजे से गिरने की चांसे बहुत जादा होगी यह चोट लगने की चांसे क्या होंगी जादा होगी इसलिए सेकेंड को अप्शन नुमघर कौन सा टोगा वी थार्ड ने अगा आज़ू सब्सक्राइब और एक परतन बना और पास एसा करके ऐसा करके ऐसा करके आप खुंसोचों दो सब के दी हुई है आपने सवाल में, ये हाइट के अच मेले मा र थे इसकी भी एच है और र इसकी है, और इसकी ही तो फ़ल में इसका अच्छक पर क्या क्या वोक्क प्रैक्षय तेखते हैं, लेकिन अब हीृः माने गजाना लकाते हैं। वाटर भरा होगा, ठीक है न, पूरा, अब आप एमेजिन करना, जरह देहां से दिखना, कि देखो, होता क्या है actually, आप यह वाले example होता में रखो, जैसे एक बोरी, दो बोरी, और तीन बोरी रिस्ट हुए है, तो नीचे वाली बोरी पर सबसे ज़्यादा प्रशन लगेगा, जो बोलो, सबसे दवाव किस बोरी पर लगेगा, तीन बोरी रखिऊ ही है, तो सबसे दवाव किस बोरी पर लगेगा, नीचे बोरी पर लगेगा, bon Do This San究 models, शेए लेकिन समझ बता रहा है, कि नीचे जाने पर क्या होता है पचो, प्रेशर जो होता है, हमारे पास वो प्रशर उतना बढ़ता जाएगा तो इसमें कितनी हाइट निचे आ रहे हैं यहाइट निचे आ रहे हैं तो क्या होगा नीचे जाने पर जैसे माद लोग नीचे जैसे तीन बोरिया रखे हुए है इस पर प्रशर और इस पर प्रशर तो बराबर होगा ना बोलो बोलो बराबर होगा की नहीं होगा इसको ऐसे याद रहते हैं कि पाने के अंदर यहाद हम नीचे जाते हैं उतना प्रशर बढ़ता जाता है यदिस सबमें हम पराबर अरे पास यहाद है तो नीचे मुआ पास सबका रहते है या योणि सबका देवार जो होगा हमारे पास सेम होगा इसी निया इसको option number बच्चों हो जाएगा हमारे पास D, तो अभी तो हमारे पास B आया है, D आया है, फिर इसका third तो क्या answer आ रहा है, D आ रहा है, question number 4 देखो, question number 4, बहुत जीजिए, knowledge दीजिए, क्या लिगा होगा है हमारे पास, पासकल, पढ़ते बच्ची, पासकल जो होती है, ये unit किस ये unit होती है, किसी ये unit होती है, इसकी होती है, doubt part is the SI unit of pressure ठेबाभ, पासकल किसी unit होती है, प्रेशर क TE, इसमें option 4 तो option number a will be the correct option. यहां तक आई तिन आपको समझ में आगे होगा, कोशन नुम्र 4 तो समझ में आएगे होगा, सबसे अच्छा कोश्ण इसमी यह वाला था, कोशन नुमर 3 आपको, कोशन नुमर 3 में क्या होगा, जितनी हाईट नीचे जाते हैं, उदना जादा प्रेशर बढ़ता जाता है, एक गाउ में डॉक्टर ने एक लड़के को पालक खाने की सलाई दी, सुनो, एक गाउ में एक डॉक्टर ने लड़के को पालक खाने की सलाई दी, बच्चो पालक जो होता है, पालक में हमारे पास आईरन पाया जाता है, क्या पायाता है, आईरन, और आईरन उस बच्चे क तो फिप्ट ने आंसर आजाएगा आपका बी नमबर समझदाबात को क्या बोला कि एक गाउ में एक डॉक्टर ने क्या किया बच्चों को पालक खाने के सलाय थी पालक में आईरन पाया जाता है और आईरन जो होता है वो अनेमिया रोग से हमें बचाता है इसी लिए उसे हम हम अप्शन नमबर बीड़र k करेंगे मतला क्शाट करेंगे कि करेंगे बहांने या पास में आफ आए तो आप्शीन से लिए पंछन साहर उसे होते हैं करना कर घूभ गष्ट करना पर अकर्शन नहीं होगा प्रतिकर्शन, अगर दोनों सेम सेम होते हैं, दोनों अगर सेम सेम को पास पास लाते हैं, तो उनके विसमे क्या होता है, प्रतिकर्शन होता है, क्या होता है, प्रतिकर्शन होता है, अकर्शन नहीं होता है, क्या होता है, उसमें बच्चे बताओ, प्रतिकर्शन होता है, और इधर सेम सेम नहीं है, एक इधर नौर्थ है, इधर साउथ है और इधर नौर्थ है, इधर साउद है, अलग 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 को मिलते हैं, अलग अलग अगर आते हैं, सेम सेम में क्या होता है, प्रती कर्शन और अलग अलग में क्या होता है, आकर्शन होता है, क्या होता है, आ हैं किसमें होता है अलग आता हुद में हो ना मंत सही है इस एपलग निक हो था संगल आ को जोल नरी कंता है और ऑपशन करना हो है यानि 6 का आंसर बच्छों क्या आएगा, बताईए, 6 नमबर का आंसर हमारे पास आ गया, B option, देखो कितने हैं, इजी-जी question दिया, उन्हें बताओ, इसकुछ नहीं करना, इसमें इतना याद रखना है, कि सेम-सेम हमेशा दूर भागते हैं, और अलग-अपोजिट-पोजिट फोजिट-पोजिट पोजिट जो होते हैं, वो इक दूसरे को कहते हैं, एट्रेक्ट करते हैं, ठीके न, चले, question number 7 में आते हैं, question number 7, question number 7, question number 7 बहुत इजी question न, बहुत इजी, इसने दस्वी लास बढ़ी, उसने बढ़ लाता है, अलाक याट्वी वालो सो नहीं बढ़ता, आत्वी वालो की लेबल के नहीं, दस्वी वालो सुरे होता है, तो प्लेमिर हुट पनर, एक्टम सी प्लेम हैं, तो प्लेम् बढ़ वालो सी जिपेखता हैं, अव्जेक्त जितने पर वस्तू है उतने दूरी पर ही उसकी इमेजश बनती है तो उतने जांत ब मunyaटे मुंपकळ आपके इसके लिएे ऱान डर्फण की मिलैंच बैसे आपके सेउत यह प्रन जोटने शुसकरति ऑप है उतने ही भी पर उसकी प्रतिपिम है इमेज बनती है ठीक है लाइस पहुंसे रूप पहला आप्छले गोह इनल पान्या साइट वाच है तो इसला पांच अची गोड़ गलत गल्त कि इस दार करेक्ट ऑप्शन की पांच और पांच समझ गेना गोलो समझ में आए हैं तो इसमें क्या याद करना है कि प्लेन दरपड में क्या होता है जितनी दूरी पर वस्तु होती है उतनी ही दूरी पर उसकी प्रतिविम बनती है कि अगर कोई ऑब्चिक्ट हमारे पास इधर जा रहा है यादी फोर्स बल्व लगा करके हम इधर खीच रहे हैं समझना जान से चित्र पूछा इसमें पहुंस लिए तो अगर हम क्या करेंगे बल लागा करके इस व्लॉक को इधर खीच रहे होगे तो जानते हो तुम लोग फ्रिक्शन जो होता है यानि घर्शन बल जो होता है वह हमेशा दिशा मतलब कि जाने बादी दिशा के उल्टी दिशा के लिए डाएक्शन में लगता है यानि बलॉक जो है यह यो बॉक्स है ऐ वोक्स मानो इस टी इदा जा रहा है तो फ्रिक्शं पोर्स इस पर इधर लगेबा प्रिक्शन जो घर्शन बल होगा घर्शन बल होगा तो तक दरी अमारे पास पीछे साइड लगेशा तो नीचे आता है ग्रेविटी के कारण तो ये ब्लॉग भी ग्रेविटी, डव्लू ग्रेविटी, हैमिजीब के बना पर होता है, इसको चलो बार ग्याली ग्लास ओपर होगी, लगिन छोड़ो इसको, इतना समझ में आता है ना, इसका डव्लू वेट नीचे साइड लग रह इदसान लग रहा है तो फ्रेक्ष्ण इदर लग रहा है, चेक बोट ओप्ष्ण या, और या और प्रेक्ष्ण कबसे नीचा लग्या आता है उसके उ South जांती दीशन में लगता है ठीक है तो देखो औप्शन नमबर थीजना देखो फूर्स जाह दर रहा है रिक्षें इदर लगए डबल नीचे लगए तो ऑप्शन नमबर सी इस दा करेक्ट ऑक्ष्ण नमेर एक में क्या आग्चो आपका ऑप्शन नमबर सी समझ लेशन नमब करते हैं कोशेन नाइन कर रहे हैं तो पास्ट फास्ट अपन कर रहे हैं तो नाइन कर दिया है नाइट्रोजन तो आप्शन नमबर ए इस दर्ट आप्शन वर स्ञेlor में पशल्ट नमबर टैनम उपनेला ख grues 아이 Bach क्था horrific आप तो पताना है जुटी कि एक इस डॉन में उतक्त एक होगे अभी स्ब्सक्राइब की ऑफड़िको और Men आपको याद्ट परना बड़ेगा ktosition होती हैं किस्ते होते हमारे पास डूरा लूीन कि मैं दूरा लूमीन से बनती है कि मैं दूरा लूमीन चीज गया इसका क्या हो जाएगा हमारे पास फॉर्थ नंबर आ गया देखो ये मैं जिस कॉलम जो है वो तक पजाय टायद कर लग रहा होगा बंचो को मैं जिस को लम आखिरकार जही में बड़े बड़े एक्जामों मे लूप लुज बीसी तरह आते है तो आपने इसको पहले डिला लीता लेते हैं कि इसका कौन पांसर गई हो इście शेल ती C3 तीसरे नंबर वाले का थीसरे का अमारे पास पर टार जार वांगा कि जो हमारे पास मेल थी से बनाते हैं किसे को मुलता है sorry 모क मिलता है तो मेल पास क्या दू Ç पी когда आ कि पहले का मैच कर गया 4실ए कौन सब्सक्राइब क्ला हमारे पास कर थीसरे का डूसरा मारे मत्त जो डूसरी है कुंछ तौण जो होते हैं ऐसे जिसिंद स्थ ज Chennaz痛 भ्रतन दर्थ तो जब थित्स अपन लोटया हो गया घ्लास हो गया इस सब इस वह तो हमारे पास second को जाएगा, फॉर्थ वाले का हो जाएगा, answer number 3 तो देखो क्या है, फैरे का चौशा, दूसरे का पहला, तीसरे का दूसरा, चौथे का तीसरा तो इस तरहे match करते है, अब बड़ के बना हुँआए मारे पास यहां 1 लिखा है, यहां 2 लिखा है, यहां 3 लिखा है, यहां 4 लिखा है, यह क्या है, option कि अपशिन ना अप्षियर G45 कि अप्ष कििए करें अब इसमें देखो अब पहले का आंजम तो क्या दया पहले का लगे टू रहा है तो चाहर गिखकर की स्में लिखा हुआ है इसले क्शे में लिखा हुआ है इसले क्राइप अलग झाफ में लिखा हुआ है मारा पास C वाले में लिखा हुआ है तीसरे चाहांसर बोलो के है तू है चौटे लाइसर बोलो के है ठीर है यह तो यह यह बादा सभी होगा है यह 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 आप्शन नम्बर C is the correct option समझ ले बच्छो ठीक है आई तिन आपको यहां तक समझ में आगे होगा चलो आप आपके बढ़ते हैं कुशन नमर 11 कि अच्चाहिए कि पताता है कि सुरू कहां से कियो हो इनीशियल पोजीशन यानि स्टार्ट कहां से कियो हो और इंड कहां में उसके बीचे की दूरी तुम में बोलर का जा रहा है इसमें को प्रशलेंक Гर्ण क्या प्रच मेंगा जाता है और थोड़ी देर बाद A पर ही पहुत जाता है तो बताओ, starting और end position के भी इसमें दूरी कितनी हो गई? 0, starting और end position के भी इसमें दूरी कितनी हो गई? 0, तो displacement कितना हो गया? 0, तो option क्या जाएगा हमार पास? C option is the correct option इक आरव भी हो गया, बहुत इजी question था अब आजाओ, बारवे में आजाओ बहुत सदा सदा question दे दिया, या तो इजी-जी दे दिया हो न? आप चलो बारवे में देखते हैं, बारवा question प्रटाफ है अपर ठीक थाग है, तो आप question रहता है बस ठीक थाग है, देखो अब ये नौभी class में पढ़ते हैं, बारवा question जो है इसको नौभी class में पढ़ते हैं देखो क्या कर रहा हूँ है, एक block है इसको 10 meter चलने के बाद यहां पहुंच जाता है इसको धटका कितने से दे रहा हूँ? 10 newton से दे रहा हूँ 10 newton से दे रहा हूँ 10 newton चलने काल नहीं निकालना है काल नहीं नहीं फार्मुला होता है f dot s होता है force dot displacement अना, force dot displacement अब 11 newton class में अच्छे से पढ़ोगे dot वगरा फोल करके, लेगिन यहांपे direct सों force into displacement, force dot displacement होता है लेगिन अभी तुम्हारे के dot वगरा कुछ नहीं है छोड़ो, तो तुम direct force के वगरी को 10 और displacement कितना होगा है 10 तो यह हो जाएगा हमार बस को और यह answer आएगा Joule में नहीं समय में आ रहा हो तीजिता क्या का का कार्मुला यादम चीए कि बल गुणा विस्थापन बढ बढ बल into displacement कर दिया है तो उससे अंसर आजाएगा हमार पास समय में रहा रहा है बल 10 लग आथा और displacement में इस्थापन कितना तो 10 था तो इन्हों को गुणा जो होता है वह हमार पास क्या पता है कार्म यह होता है और कार्म की SI unit होती है वो Joule होती है इसलिए इसका आज़ाएगा बच्चो 100 Joule जैने option number A is the correct option question number 13 question number 13 question number 13 8-2 वालोस नहीं बनेगा question number 13 9-2 वालोस नहीं बनेगा question number 13 10-2 वालोस बन जाएगा ohm law है कौन सा law है ohm slow ohm slow side पढ़े है ohm slow ohm slow में क्या वता है V is equals to IR V is equals to IR और इसका जो graph बनता है हमारे पास किसका graph बनाना है V versus i कि बनाना है V versus i तो यहां पर इसको solve करते हैं तो V by i बराबर क्या आता है हमारे पास R आता है R resistance resistance मतलब प्रतिरोदग तार जो होती है हर तार का एक प्रतिरोदग होता है तो यह कॉंस्टेंट होता है इसलिए सब्सक्राफ जो बनेगा इस्टेट राइंट बन जाएगा या और यह ऑप्शन नम्बर एक अठी वाले चिंता ना करें तस्वी वाले यादी नहीं बना है तो बहुत बड़ी चिंता की बात है क्योंकि यह तो आपके सलीवस में है ठीक यह बहुत इंपोड़न कुष्चे है भ्यांस देगाए से क्या बोल रहा है एक पार्टिकल है एक वैक्ति है जो एसे बी में जाता है एसे में जाता है फिर करता है और जो होता है वह हमेशा चलने की दिशा के विप्रीट में लगता है तो बताओ तो तुम खुद बताओग निगा क्यों होता है वो हमेशा मो एकशन के लगता है चांग कि एलोगने है और और टिकल जो है यहां से एक बंदा जो होका है एसे बी मिल जारा है एसे जो फ्रिक्शन फॉर्स हो वहाँ कि जब जाने की दिशा इधर साइड होगी तो घरशण बर की दिशा अभलोब जाने की दिशर यदिजर अब यहां से यहां जा रहा है क्या जाने की दिशा ऊपर साइड है तो गर्षट बलोगी दिशर को से साइड है तो अब देख लो pense कर रहा है करना क्या था इसमें कुछ नहीं करना क्या था इसमें कुछ नहीं करना था इतना याद हुना चाहिए बच्चो को कि घर्षयबल जो होता है हमेशा चलने की एपी उटी पीशा में है समझ यह बात को चलो कोशन नमर 15 में क्या बोला है वेटर वीटर विच्च इंड जिसपे जंग नहीं लगती है पानी के साथ आवा के साथ और इंस सुना सोना में जंग नहीं लगती है जानते हो पश्मक से जानते हैं तभी तुम सोना कीश्टी करिकते हैं बहुत मैंगी होती हैं इसे नहीं लगती हैं तो सोना सी ऑप्शन तर गरेक्ट ऑप्शन दो जालोगे, यहां पर याझना यसी दभाव, बहुत जड़ दवाव दोगे, बहुत ज्यादा पूर्स को कोशिए पर जाती है तो कुछिष नुम्र सबक्थे नुम्र सस्तिरा क्या है इमारपसजों पुछिए क्वाय पक्रडेश्च अब कुछिए कोशिए नुमर ब सब्सक्राइब देशल्ट पताते हैं क्या पूंटिटेए पूछ आए लिए और धाइए 37 मात्रा तो इसका नाम यह जो होगा हमारे पास कौन सी quantity होगी, 37 value हो जाएगे ना, यारी vector quantity होगी, यह 9-0 class में बच्चे पढ़ते हैं, जो 9-0 वाले बच्चे होंगी न वो जानते होगी, कि जो displacement यारी जो विस्थापन होता है, वो एक 37 value होती है, विस्थापन में इसमें क्या होता है, दिशा भी होती है हमारे पास, दिशा और मान दोनों होता है, direction भी होती है, और इसका मान भी होता है, इसी दिए विस्थापन जो होती है, वो 37 value होती है, तो विस्थापन अगर 37 value है, यह मैं पास फॉर्ट मेंच कर रहा है उसका फॉर्म्ला होता है । कर दो होता है तो तो दूसरे नंबर का है नवस्त प्रिंगता कि योटा लिख अजी सव कहा हो तो दूसरे कि आपश किया जाएगा मैंने पास वान केंगा करेंट 3 यह दो वोई होती इन हों दसविवालेच्छ्ट जानते होंगी तो जानते होंगी तो इसरे का हमारे पास क्या जाएगा दूसरा नमबर very contrast distance I 산 यजि यानि हमारे पास क्या जा जाएगा अधिस्वक मात्रा ठीक ना तो बता ओ कर ओ पैले में पास 4 पहले का 4 ग lagi दूसरे का पहना, तीसरे का दूसरा, चौतले का तीसरा, यानि एक is the correct option, समझे कुछों, कुछों नहीं करना होता है, मैं आस इस कॉलम में अधी आपको एक दो बंच आए ना, तो आप उसको ढूड़ के match कराने कोशिश किया हो, जोड़े नहीं सबका answer आपको पता होगा, चा है और इधर साइट या हमारे पास time है, तो distance time ग्राफ पराना है, यह ऐसा होगया, ऐसा होगया, ऐसा होगया, यह क्या बना होगा किसे के बोल रहे है, O से A, B, और यह हमारे पास C, पूछ रहा है कि, velocity का हमाँ पर same होगी, तो uniform होगी, तो देखो ध्यान से दिखना, ग्यार जो slope होती है, slope, 11 एक पड़ों पर, आभी बताता हूँ है, slope जो होती है, वो slope किसको बताती है, velocity को बताती है, speed को बताती है, तो यहां पर रहे को सब्सक्ति, speed क्या है, same है, यहां पर हदा बे, फिर जीए रहा है ने से बन दिखना है, यहां से होगी, यानि हमारे पास O A और V, C, इन सम्में, velocity जो है, वो क्या, speed जो है, यानि गती जो है, वो समान है, तो कुछ रहे जाती समान कहा है, यहां, और यहां गती समान है, यहां गती समान नहीं है, इसलिए आंसर हो जाएगा मारा दीन, तो ठेंक्यू बच्चो, सारे solution ने बता दिया है, अभी आपको solution बताएंगे, और इसे प्रकार में reasoning के भी solution बताएंगे, थोड़ा time, थोड़ा लेट हो गया हूँ, ठीक है, आप मिलाईए, अपने मार्क्स कर पूलेट करिए, और जो question और भी नहीं समय में आ रहे है, आप comment section में में message करिए कि यह नहीं समय में आ है, I will try to explain all things, thank you.